नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जहां बिहार के गया जिले के बेलागंज विधानसभा क्षेत्र से आ रही है। आपको बता दें कि जहां चुनाव नजदीक आता है तो बड़े खेले होने शुरू हो जाते हैं और बिहार की राजनीति में ऐसा कईयों बार देखा गया है, पैसे बांटने की प्रक्रिया लगातार चलती आ रही है। पैसे दो वोट लो, इस प्रक्रिया पर लगातार बिहार के राजनेता वोट मांगने का कार्य करते रहते हैं। इस बीच राजद, जो कि सबसे बड़ी पार्टी उभर कर सामने आई थी, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव बोलबाला जारी करते हैं और कहते हैं कि जनता उन पर प्रेम लुटाती है। लेकिन अब ये बात निकलकर सामने आ रही है बेलागंज से कि जनता उन पे प्रेम लुटाए या ना लुटाए, लेकिन तेजस्वी यादव और राजद के नेता जरूर प्रेम लुटाते हैं जनता पर। इस तरह की बातें निकलकर सामने आने के पीछे का बहुत बड़ा कारण है, जिसे लेकर अब राजद के बड़े नेता को गिरफ्तारी तक हो गई है। आपको बता दें इस वक्त की सबसे बड़ी बात हो गई है जब राजद के इस बड़े नेता को गिरफ्तार कर लिया है, पुलिस हिरासत में ले लिए। जांच पड़ताल में बड़ी चीजें खुलकर सामने आ रही है, वो भी तब जब चुनाव चल रही हो। चुनाव के बीच इस तरह से एक कदम राजद के लिए सबसे भारी पड़ा है। इस बीच अब तेजस्वी यादव क्या करेंगे ये काफी दिलचस्प होगा, लेकिन आपके समक्ष हम अभी इन बातों को सामने रखेंगे कि आखिरकार राजद के इस नेता ने ऐसा क्या कर दिया, वो भी चुनाव के बीच में। तो आपको बता दें कि बिहार के गया जिला अंतर्गत बेलागंज विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव 13 नवंबर को होना है, यानी कि आज हो रहा था। इस बीच चुनाव के ठीक एक दिन पहले पैसे बांटते राजद के एक बड़े नेता को गिरफ्तार किया गया है। वह लोगों के बीच पैसे बांट रहे थे, लिफाफे में पैसे डालकर बांटा जा रहा था। ध्यान दीजिएगा कि खुलेआम पैसे नहीं बल्कि लिफाफे के जरिए पैसे बांटने का कार्य किया जा रहा था। अब गया के बेलागंज विधानसभा क्षेत्र में रुपए बांटते राजद के नेता को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार राजद के नेता कोयरी बीघा गांव में लोगों के बीच घर घर में जाकर रुपए बांट रहा था और राजद प्रत्याशी के पक्ष में वोट करने के लिए रुपए बांटे जा रहे थे। इसका कुछ लोगों ने विरोध किया, वहीं पुलिस को सूचना दी गई। अब एफएसटी की टीम को बुलाया गया है। एक व्यक्ति गोविंद यादव को 20 लिफाफे के साथ पकड़ा गया है। दो दो सौ रुपए के लिफाफे हैं, इनके द्वारा वोट देने के लिए पैसे बांटे जा रहे थे। यह राजद का नेता है, मामले में कार्रवाई हो रही है। इसके बाद मामले में आगे की कार्रवाई को और बढ़ाया जाएगा। इतना ही नहीं, आपको बता दें सूचना मिलते ही मेन थाने की पुलिस मौके पर पहुंची तो दो लोग भाग निकले, वहीं बाइक से दोनों भाग निकले। वहीं एक व्यक्ति को मौके से पकड़ लिया गया। अब गिरफ्तार व्यक्ति से पूछताछ की जा रही है। उसके पास से दो दो सौ रुपए के 20 लिफाफे बरामद किए गए हैं। अब गिरफ्तार व्यक्ति की पहचान गोविंद यादव के रूप में हुई है, जो मकसूदपुर गांव का रहने वाला है। यह बेलागंज विधानसभा अंतर्गत कोरमथू पंचायत का पंचायत अध्यक्ष बताया जा रहा है। पुलिस यह जानकारी जुटा रही है कि इसे पैसे बांटने के लिए किसने दिए, इसमें कौन-कौन लोग शामिल है। वहीं गिरफ्तार राजद नेता ने बताया है कि उसे सिर्फ साथ में लाया गया था।
रुपए बांटने वाले दो अन्य लोग भी थे। इतना ही नहीं, मकसूदपुर में गांव है, हम तीन लोग थे, प्रचार का समय खत्म हो गया है, मुझे नहीं पता था वो लोग पैसे बांट रहे थे, हम सिर्फ उनके साथ थे। ये गोविंद यादव की बात थी, यानी जो कि आरजेडी नेता हैं। आरजेडी के विश्वनाथ सिंह भी मैदान में थे। जानकारी है कि 45 सालों से बेलागंज विधानसभा में जीतने वाले पूर्व मंत्री सुरेंद्र यादव के पुत्र विश्वनाथ सिंह राजद के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। इस बार लड़ाई काफी टक्कर की मानी जा रही है। जदयू के प्रत्याशी के रूप में मनोरमा देवी है, वहीं जन सुराज के प्रत्याशी के रूप में मोहम्मद अमजद हैं। जैसा कि अभी आपने सुना कि किस तरह से चुनाव चल रही है और चुनाव के बीच पैसे बांटे जा रहे हैं, घर घर जाकर राजद के नेता यानी कि पैसे बांटने का कार्य कर रहे हैं और वोट लेने का कार्य कर रहे हैं। और ये अक्सर देखा जाता है जहां राजद बड़े बड़े बातें करते नजर आते हैं, अपने प्रत्याशियों को लेकर काफी कॉन्फिडेंट देखे थे, लेकिन इस बीच इन कॉन्फिडेंट पर पानी फिर गया। पैसे बांटते उनके राजद के नेता पकड़े गए और पूछने पर अब हवाला दे रहे हैं कि हम उनके बस साथ खड़े थे, दो अन्य लोग थे साथ खड़े थे और उसमें मौजूदगी जताना और उनके सामने से उनके पास से दो दो सौ के नोट के लिफाफे बीस गड्डी पाना ये काफी बड़ी बात हो जाती है। लेकिन राजद के नेता इस तरह से खुलेआम घर घर जाकर पैसे बांट रहे हैं और वोट मांगने का कार्य करें तो इस तरह से बिहार की राजनीति होती है और खासकर राजद इसमें बड़े नाम कमा रहे हैं। अक्सर तो राजद तो आपराधिक मामलों में कहा जाए बिहार में बढ़ते अपराध पर राजद तो फंसते ही चले आ रहा है और कहा जाए तो गुंडेगर्दी वाली राजद की पार्टी कही जाती है। लेकिन अब पैसे बांटने वाली पार्टी में भी राजद का ही नाम सामने आ गया, जहां जदयू के भी कई बड़े प्रत्याशी मैदान में उतरे हैं, जनसुराज के भी प्रत्याशी मैदान में उतरे हैं। लेकिन इस बीच अब राजद के प्रत्याशी के लिए वोट मांगने के लिए पैसे बांटे गए, ये काफी अहम रहता है। अब देखना दिलचस्प रहेगा कि इसमें किसका किसका नाम सामने आता है। क्या तेजस्वी यादव भी फंसते हैं और बयानों के तो अब बाजार लग जाएंगे। देखना दिलचस्प रहेगा। अभी इसी तरह यूं ही बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।